हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल neetkrishu creation में। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम एक पोशाक का वीडियो लेके आए हैं जो हमने इस प्रकार से बनाई है। ये पोशाक हमने एक और दो नंबर ठाकुर जी के लिए बनाई है। बहुत ही प्यारी सी है, बहुत ही सिंपल तरह से हमने उसमें कोई लेस का यूज नहीं किया है, केवल ये कपड़े से हमने ये पोशाक बनाई है। देखिए इस प्रकार से है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमने ये फैब्रिक ले लिया है। तो ये हमारा लगभग सवा तीन इंच का फैब्रिक है और लंबा चौड़ाई इसकी सवा तीन इंच है और लंबाई इसकी देखिए सत्ताईस इंच है। सेम इसी साइज़ का हमने लाइनिंग फैब्रिक ले लिया है। तो हमने लाइनिंग फैब्रिक हमारा थोड़ा कम था तो इसमें हमने ज्वाइन किया है। और हम यहाँ पे लेस की जगह पे इस फैब्रिक का यूज़ करेंगे तो डेढ़ इंच इसकी चौड़ाई है, लंबाई हमें जिसकी जो फैब्रिक मेन फैब्रिक है उसकी उतनी चाहिए। तो इस प्रकार से लाइनिंग फैब्रिक पे इसको उल्टा करके रखेंगे और मेन फैब्रिक को इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे और इस प्रकार से हम सिलाई लगाएंगे तो हमारे एक ही बार में तीनों पीस सिल जाएंगे। इसमें यहाँ पे हम इस पहले ग्रीन वाला फैब्रिक येलो वाले पे सिलने के बाद भी इसको लाइनिंग पे स्टिच कर सकते हैं। देखिए हमने यहाँ पे इसे स्टिच कर लिया है, इसमें जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसकी कटिंग कर देंगे। देखिए हम यहाँ पे स्टिच किया तो जो हमें ग्रीन वाला कपड़ा लगाया है हमने, तो इसको इस प्रकार से उल्टी साइड को थोड़ा सा फोल्ड करना था, क्योंकि जब हम स्टिच करेंगे ऊपर को तो हमें फोल्ड करके स्टिच करना होगा। तो देखिए इस प्रकार से हमने इसे स्टिच कर लिया है। अब हम इसे सीधा करेंगे तो यहाँ पे जो कॉर्नर पे धागे निकल रहे हैं और एक्स्ट्रा हल्का सा फैब्रिक की कटिंग कर देंगे तो इससे कोने अच्छे से सीधे से निकल जाएंगे। और हम इस फैब्रिक को स्टिच करेंगे तो देखिए इस प्रकार से हम फोल्ड करते हुए इसको स्टिच कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसे स्टिच कर लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पे इसे स्टिच कर लिया है और ऊपर की सिलाई भी लगा दी है और इसको जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसकी हमने कटिंग कर ली है। देखिए अब हम यहाँ पे प्लेट्स लगाएंगे तो इस प्रकार से रखेंगे और हमें थोड़ी चौड़ी चौड़ी सी प्लेट्स लगानी है। देखिए इस प्रकार से हम बराबर बराबर दूरी पर प्लेट्स लगाएंगे। तो चलिए हम लगा लेते हैं। देखिए यहाँ हमने इस प्लेट्स को लगा लिया है। धागा कट कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पे कमर इसकी रखनी है साढ़े चार इंच में। देखिए हमने यहाँ पे थोड़ी सी प्रेस लगा ली है जिससे हमारा ये अच्छे से सेट हो गया है। देखिए यहाँ पे हमारे कमर का साइज़ यहाँ पे साढ़े चार इंच है। अब हम यहाँ ऊपर के लिए स्ट्रिप लेंगे। तो देखिए स्ट्रिप लिए हमने, ये हमारी पौने दो इंच है और लंबाई इसकी हमें जो हमारी कमर का साइज़ है उससे हमने एक से डेढ़ इंच ज़्यादा ली है और जो भी एक्स्ट्रा रहेगा हम उसे काट देंगे। तो हम यहाँ पे घेरे पे उल्टी साइड से फैब्रिक को रखेंगे और सीधी साइड में इसको हम फोल्ड करेंगे। तो देखिए हमने जो आधा इंच एक्स्ट्रा बाहर की साइड निकाला था उसे इस प्रकार से अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और इसको डबल फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे डोरी डालते हुए। तो डोरी को हम इस प्रकार से डालेंगे कि डोरी हमारी इसमें स्टिच ना हो और जो भी इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसकी कटिंग कर देंगे और इसको अंदर की साइड फोल्ड करते हुए इस प्रकार से स्टिच कर लेंगे। इस ड्रेस में हमने कोई भी लेस का यूज नहीं किया है। बहुत ही प्यारी सी पोशाक है ये और बहुत ही कम समय में इसे रेडी कर लिया है। देखिए यहाँ हमने फैब्रिक ले लिया है। तो हम यहाँ पे चोली बनाएंगे तो उसके लिए हमने ग्यारह इंच लंबाई का फैब्रिक लेना है, साढ़े ग्यारह। तो इस तरह से हमने इसको कटिंग कर दिया है। देखिए जो भी हमारा एक्स्ट्रा था उसको हमने कटिंग कर दिया है। और इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और जो वाला हमारा ग्रीन वाला बॉर्डर में जो फैब्रिक लगाया है उसको इसके ऊपर रखते हुए इसे स्टिच कर लेंगे। वो स्ट्रिप हमने लगभग सवा इंच चौड़ी ली है।
देखिए ग्रीन वाली स्ट्रिप हमारी यहाँ पे सवा इंच चौड़ाई की है, स्टिच हो गई है। अब इसको इस तरह से देखिए इस साइड में फोल्ड करते हुए हम हल्का सा पतला सा बॉर्डर किनारी टाइप बना लेंगे। देखिए इस तरह से स्टिच कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको अच्छे से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है, तो हो गया स्टिच। अब जो भी इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कटिंग कर लेंगे। देखिए अब इस प्रकार से लेंगे, इसको हम लगभग दो इंच तक इसमें डेढ़ से दो इंच तक सिलाई लगा लेंगे। देखिए हम यहाँ पे इंच टेप से देख लेते हैं, ये हमने दो इंच तक स्टिच करना है। तो चलिए हम इसे स्टिच कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमने स्टिच कर लिया है। अब हम इसे घेरे में स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे लेंगे घेरा और सेंटर से इसे हम इस तरह से मोड़ते हुए सेंटर पे एक मार्क कर लेंगे और मार्क पे सेंटर से रखते हुए चोली पार्ट के लिए स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पे हम डबल सिलाई लगाते हुए इसे स्टिच करेंगे। देखिए स्टिच हो गया है, धागा कट कर लेते हैं। इस प्रकार से हमने धागा कट कर लिया। अब हम यहाँ पीछे की साइड में वेलक्रो लगा देंगे। तो इससे हम कान्हा जी को पोशाक बनाएंगे तो हमें इसमें कोई भी पिन या सेफ्टी पिन कुछ भी यूज़ नहीं करना पड़ेगा। तो एक वेलक्रो हम सीधी साइड से रखेंगे और एक हम उल्टी साइड से रखेंगे। तो मैंने एक इसमें स्टिच कर लिया है, दूसरा हम उल्टी साइड से रखते हुए इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए हम इस तरह से इसको देख लेंगे हमने कितनी ऊंचाई पे लगाया है। इस तरह से रखते हुए हम इसे स्टिच कर देंगे। तो हमारा धागा नीचे वाइट कलर का है तो ऊपर वाइट कलर का दिखता है, तो हमने यहाँ पे सीधी साइड से इस तरह से स्टिच कर लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने वेलक्रो स्टिच कर लिया है। यहाँ पे आप चिट चैट बटन भी लगा सकते हैं। देखिए इस प्रकार से हम ठाकुर जी को पहनाएंगे तो इस तरह से सेट करेंगे। देखिए अभी ओपन कर लेते हैं और देखिए चोली हमारी जो भी है हम इसको ठाकुर जी को जब पहनाएंगे उस हिसाब से इसे हम सेट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी फिटिंग आती है फ्रेंड्स इस पोशाक की। और इस तरह से हम नॉट लगाते हुए पहनाएंगे और देखिए डोरी हमें अंदर की साइड में इस प्रकार से करते हुए ऊपर से इसको इस तरह से लगाएंगे तो पोशाक की फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी, बहुत ही प्यारी लगेगी। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। हरे कृष्णा, राधे राधे।